दोस्तों यहाँ पर यूपीएसआई भर्ती को लेकर एक बहुत बड़ी अपडेट है। जितने भी छात्र यहाँ पर हैं इस वीडियो में, आपके लिए दोस्तों काफ़ी खुशखबरी वाला वीडियो है। दोस्तों यहाँ पर आपको पता है कि यूपीएसआई की आ, आ, पहले आंसर की जारी हो चुकी है, लेकिन दोस्तों इसमें चार पांच क्वेश्चन जो है सभी शिफ्ट में गलत पाए गए हैं। कुछ क्वेश्चन जो है आपको लगता है कि डाउटफुल है, तो दोस्तों इसका लाभ जरूर मिलने वाला है। बहुत सारे अभ्यर्थी उम्मीद किए हुए हैं कि चार पाँच नंबर बढ़ जाएंगे तो फाइनल सिलेक्शन में हम पहुंच जाएंगे। तो दोस्तों ऐसा बिल्कुल इस वीडियो में बताने वाला हूँ सब कुछ। तो अभी दोस्तों इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर लेना। दोस्तों मैं बात करता हूं कि बहुत कौन सा शिफ्ट जो है पेपर हार्ड था और कौन सा शिफ्ट जो है ईजी था। तो दोस्तों ऐसे बहुत सारे बहुत दिनों से क्वेश्चन मतलब लोग कर रहे थे कि कौन सा पेपर ईजी था, कौन सा पेपर शिफ्ट था। तो दोस्तों यहाँ पर मैं बताऊँगा। दोस्तों यहाँ पर संशोधित आंसर की जो है ज़रूर आएगी और आपको पता है कि ये एक बार जो है जब रिजल्ट जब भी जारी होता है उसके तीन या चार दिन पहले जो है संशोधित आंसर की जारी किया जाता है। तो आप यही मान के चलो कि जब भी रिजल्ट जारी होगा दोस्तों उसके दो तीन दिन पहले जो है आपका आंसर की करेक्शन वाला आंसर की जारी कर दिया जाएगा, जिसमें दोस्तों आपके कुछ क्वेश्चन जो है यहाँ पर मिलेंगे, आपके कुछ नंबर बढ़ जाएंगे। जो लोग इतने नंबर से कम हो रहे थे उनका जो सिलेक्शन हो जाएगा। बाकी जो दोस्तों यहाँ पर जो आ, नहीं बॉर्डर पर पहुँचे थे दोस्तों वो भी पहुँच जाएंगे। यहाँ पर रॉन्ग क्वेश्चन दोस्तों जिन लोगों ने अटैम्प्ट किया है उनको तीन चार नंबर का बेनिफिट होने वाला है, क्योंकि जो क्वेश्चन दोस्तों गलत है तो उसमें नंबर जाहिर सी बात है आपका नंबर बढ़ेंगे, और जिन लोगों ने अटैम्प्ट नहीं किया था उनका नंबर नहीं बढ़ेंगे। दोस्तों यहाँ पर नॉर्मलाइजेशन की प्रक्रिया जो है होगी, जिससे बहुत बच्चों को लाभ वाले बेनिफिट ज़रूर होगा, कुछ बच्चों को लॉस भी होगा। जैसे कि दोस्तों यहाँ पर कुछ ईजी शिफ्ट है वहाँ पर नंबर आप घट भी सकते हैं, और जहाँ पर कुछ टफ शिफ्ट थे दोस्तों वहाँ पर नंबर बढ़ भी सकते हैं। दोस्तों नॉर्मलाइजेशन की प्रक्रिया में यही होता है कि जो एक एवरेज स्कोर निकाला जाता है जिसमें परसेंटाइल बनता है, जहाँ पे शिफ्ट कमज़ोर भी होता है, कुछ ईजी शिफ्ट, कुछ टफ शिफ्ट, कुछ हार्ड शिफ्ट होता है। तो दोस्तों यहाँ तीन तरह के शिफ्ट होते हैं, ईजी, मॉडरेट और टफ। इन तीनों में दोस्तों एक नॉर्मलाइजेशन किया जाता है एक फार्मूले बेस्ट पे, जिससे दोस्तों यहाँ पर एक परसेंटाइल स्कोर बनाया जाता है। तो आपको जो है बारह तारीख जो बारह और तेरह तारीख की जो परीक्षा हुई थी उसमें कुछ बेनिफिट होने के चांसेस हैं दोस्तों, क्योंकि पेपर फर्स्ट टाइम हो रहा था, उस दिन जो है पैटर्न पता नहीं था बाकी शिफ्टों की अपेक्षा। तो यहाँ पर दोस्तों गुड न्यूज़ है आपके लिए। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लेना इस तरह से अपडेट पाने के लिए। जब भी आंसर की जारी होगी या फिर कोई ऑफिशियल नोटिस जारी होगी तो हम आपके लिए वीडियो लेकर सबसे पहले और सबसे फास्ट हाजिर होंगे आपके चैनल पर। तो दोस्तों ऐसी तरह इसी तरह से न्यूज़ पाने के लिए हमारे चैनल से आप जुड़ सकते हैं, सब्सक्राइब कर सकते हैं। नमस्कार।